कोरोना काल में लोगों की कमी को देखते हुए RIMS प्रबंधन द्वारा टी एम एन कंपनी के माध्यम से लगभग आठ सौ स्वास्थ्य कर्मियों को बहाल किया गया था, जिसमें एक सौ पच्चीस ANM कर्मी शामिल थीं। इसी को देखते हुए सोमवार को एक सौ पच्चीस ANM को हाजिरी बनाने से RIMS प्रबंधन द्वारा मना कर दिया गया, जिसके बाद RIMS प्रबंधन के खिलाफ ANM ने अपना विरोध प्रदर्शन किया। ANM का विरोध प्रदर्शन देखते हुए RIMS के deputy superintendent doctor Sanjay Kumar ने कहा कि अगले तीन महीने तक उन्हें काम करने की अनुमति दी गई है, उसके बाद अगले कार्यादेश पर विचार किया जाएगा। वहीं मौके पर पहुंचे विधायक समरी लाल ने भी विरोध कर रहे ANM का समर्थन किया और सरकार से मांग किया कि इन्हें जल्द से जल्द काम दिया जाए।
हम लोग का ये समस्या है, जब यहाँ पर कोरोना जब बढ़ गया था तो यहाँ पर हम लोग को कोरोना के लिए यहाँ पर हम लोग को रखा गया था, रिज्यूम डाला गया, सब कुछ सब सब कुछ किया गया। अचानक हम लोग को बोला जाता है कि ड्यूटी नहीं करना है, अटेंडेंस नहीं बनाना है। अरे तीन महीना के लिए रखिए, छः महीना के रखिए, कंटिन्यू रखिए, लेकिन एक बार बता के तो करना चाहिए। अचानक हम लोग को बोलेगा तो हम लोग क्या करेंगे? और हम लोग अभी तक हम लोग को ज्वाइनिंग लेटर भी नहीं मिला है, फिर पहले भी बताया नहीं गया है, ज्वाइनिंग लेटर भी नहीं मिला है।
अगर यदि ये बात पहले हो तो पहले ही बता देता। साथ एक ही समस्या है कि हम लोग को जब रिज्यूम जमा कर रहे थे उस समय नहीं बोला गया कि आप एनएम है या जीएनएम। एक महीना ड्यूटी करने के बाद तुरंत बाद बोला जा रहा है कि रजिस्टर में साइन नहीं करना है, यहाँ एनएम का जगह नहीं है। क्यों नहीं है? जब हम लोग रिज्यूम जमा कर रहे थे उस समय आप सो रहे थे, क्या हम एनएम है कि जीएनएम, आप क्यों नहीं देखे? कोविड काल में जब जरूरत था उस समय हम लोग को सबको लिया गया, एनएम है, रजिस्ट्रेशन है, नहीं है तो भी आओ, तो भी आओ, क्यों आओ? और अभी क्या हुआ, एनएम के साथ क्यों ऐसा किया जा रहा है?
एनएम पोस्ट किए हैं, एनएम किए हैं, लेकिन हम लोग को पहले ही ये चीज़ बता देता कि हम लोग एनएम को यहाँ पर RIMS में नहीं रखेंगे, तो होने से हम लोग नहीं ये करते ना, तो क्यों निकाला गया होने से, क्यों वैकेंसी निकाला गया जो कि हम लोग के यहाँ पे रखा गया। बोला गया कि मतलब कि हम लोग को यहाँ पर RIMS में आप लोग का रिक्वायरमेंट है, तब हम लोग जा कर के आए हैं और हम लोग यहाँ पर ये किए हैं, ज्वाइनिंग किए हैं, लेकिन आज तक ज्वाइनिंग लेटर भी नहीं दिया और आज नोटिस चिपका दिया कि एनएम को नहीं यहाँ रखा जाएगा, मतलब आज से साइन सिग्नेचर नहीं होगा।
कि ये सरकार जो है, जिस तरह का अभी इन लोग के साथ हो रहा है, ये सरकार मतलब की यार है और जब मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं।
हाँ ठीक बोले।
पूरे कोरोना काल में अपने जान पर खेलकर, अपने बाल बच्चा को छोड़कर, बिना परिजन के फिक्र करते हुए इन्होंने इन लोगों ने कोरोना काल में काम किया है। और अभी सरकार जो कह रही है कि हम तैयारी कर रहे हैं तीसरी लहर का, तो फिर जब लहर आ जाएगी, हजारों बच्चे मर जाएंगे, उसके बाद इन लोगों को खोज के लाएंगे क्या ड्यूटी देने के लिए? क्यों नहीं अभी से इन लोगों को, अगर यहाँ नहीं है तो आपका सदर में या जो जिला अस्पताल है या सी एच सी है, क्यों नहीं वहाँ डिप्यूट किया जाता है जहाँ एक भी नर्स नहीं है?
हम चाहेंगे सरकार से, और विशेषकर स्वास्थ्य मंत्री आप खुद सजग हैं और आप ए, हमेशा इस विषय पर संवेदनशील रहे हैं, इसलिए मेरा नम्र निवेदन होगा, आग्रह होगा कि इनकी जो जायज़ जो मांग है इनको अभी रखकर, और सरकार के पास काफ़ी पैसा है, इसलिए पैसा है कि बहुत सा जगह खाली है, उस खाली पैसा आखिर में तो आपका बजट आता है, उस बजट से इन लोग का भुगतान हो, यही हमारी मांग है, यही हम कहना चाह रहे हैं।